कि नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरा नाम सौर्प मार है और मैं आप लोग को इन आफ़र स्पीडी का करेंट पर रहा हूं जो कि आपका फर्वरी 2021 से लेके एक चन्वरी 2022 तक का करेंट है यह आपका बार्शी कांग 2022 है तो इसको हम लोग पढ़ें गया तो हम लोग इसमें पढ़ रहे थे वह आपका महत्तपूर्द योजना को पढ़ रहे थे जो भी आपका कैंसर का का है तो इससे पहले हम लोग में 14 15 16 17 18 19 पाढ़ लिया था आज हम पढ़ेंगे 19 का तो वाज हम सब्वरात करेंगे यहां से ठीक है तो सबसे पहला है आपका का कि ये जांज समाल निधि योजना तो पीएम किसान सम्माल निधी हो जना तो सुरुबात 24 फरवरी 2019 को पधान मंत्री नरेंदर मुदी द्वारा उदेश के सभी किसानों को 6,000 रुपया कती करचक पाध्क्ष आय सहाथा और यह सहाथा दो 2,000 रुपया की तीन किसानों के खात्य में सीधे अंत्रित की जाएगी नेक्स्ट है प्रधान मंत्री स्रम योगी मांधन योजना तो बारम 15 फरवरी 2019 को योजना के पाद 18 से 40 वर्स के 8 संगाटे शेतर के श्रमिक जिनकी मास्री काई 15,000 रुपिय या उससे कम है लाब 60 वर्स की आयू होने पर 3,000 रुपिय की मास्रिक पेंशन नेक्स्ट है प्रधान मंत्री किसान मांधन योजना तो बारम 12 सप्कंबर 2019 को राची जारकंड में लाब 60 वर्स की आयू होने पर 9,000 रुपिय योजना के पाद 18 से 40 वर्स की किसान जिनके पास 2 हेक्टेर दग ही जमीन खेती की जमीन है तो सबसे पहला था प्रियम किसान सम्माद नीथी योजना तो शुरवात 24 फरवरी 2019 को प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी द्वारा किया गया पुद्देश के सभी किसानों को 6 अजार रुपेय प्रतच आई साहता या साहता दोदो हजार रुपेय की तीन समार किस्टों में किसानों के खात्य में सीधे अंत्रित की जाएगी नेक्ट है पधान मंत्री श्रम योगी मांधन योजना तो शुबारव 15 फरवरी 2019 को योजना के पाथ 18 से 40 वर्स के अस अंगठित शेद्र के श्रमिक जिनकी मासिक आए 15 जार रुपिया या उससे कम है लाब 60 वर्स की आयू होने पर 3,000 रुपेय की मासिक प्रेंसर नेक्ट धान मंत्री किसार मांधन योजना तुबारव 12 सिक्तमबर 2019 को राची जहरकंड में लाब 60 वर्स की आयू होने पर 29 रुपिया 3,000 रुपिया प्रति मां प्रेंसर योजना के पात तो 18 से 40 वर्स के किसान जिनके पास दो हेक्टेर तक का ही जमिक खेति के जमीन है ठीक है तो सबसे पहले पढ़ा क्या हमने तो पीम किसान समार निधी योजना शुरुबार 24 परवरी 2019 को पीम स्रम योगी मांधन योजना 15 फरवरी 2019 को पीम किसान मांधन योजना 12 सब्दंबर 2019 को ठीक है इस पेकार हमने देखा तो आज के लिए बस इतना ही आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद स्ब्सक्षाइब्स